हेलो गाइस तो इस वीडियो में हम बात करने वाले IGNOU के फी वेवर स्कीम के बारे में। फीस में छूट, कौन से विद्यार्थी एलिजिबल होते हैं इस फी वेवर स्कीम के लिए, किन किन प्रोग्राम में ऑफर किया जाता है, कैसे अवेल कर सकते हैं, क्या रिक्वायरमेंट होती है, अगर अवेल नहीं कर पा रहे हैं तो किस माध्यम से अवेल कर पाएंगे, तो इसी के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज ही की डेट में इस नोटिफिकेशन को जारी किया गया है IGNOU के प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिवीजन की तरफ से, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं आज ही की डेट में इसे रिलीज किया गया है। ये नोटिफिकेशन फिफ्टी नाइन्थ है क्योंकि ये काफी पहले से फी वेवर स्कीम चलती आ रही है IGNOU में, तरह तरह से इसमें बदलाव किए गए हैं। सबसे पहले हम चलिए इसमें बात कर लेते हैं कौन से स्टूडेंट एलिजिबल होते हैं फी वेवर स्कीम के लिए। जो विद्यार्थी IGNOU में एडमिशन ले रहे हैं, अगर वो S C S T category से बिलोंग करते हैं तो वो फ्रेश एडमिशन में या फिर ऑलरेडी एडमिशन ले चुके हैं फी वेवर के तहत, तो वो नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट सेमेस्टर में जब री रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उनके लिए भी ये फी वेवर अप्लीकेबल रहेगा। और इसे एक्सटेंड किया गया है January 2024 Cycle के लिए, जो पहले से चलता आ रहा है तो हर सेशन में ये नोटिफिकेशन जारी किया जाता है, इसे एक्सटेंड करके नोटिफाई किया जाता है। तो ये नोटिफिकेशन January 2024 Cycle के लिए जारी कर दिया गया है। अब हम बात करेंगे कौन कौन से प्रोग्राम में इसे अवेल कर सकते हैं। पहले कई सारे प्रोग्राम हुआ करते थे लेकिन अभी उसे हटा दिया गया। केवल IGNOU के जो मास एनरोलमेंट के प्रोग्राम्स हैं जैसे कि B A G, B Com G, B S C G, B A general, B Com general and B S C general, ये स्कीम केवल इन्हीं प्रोग्राम्स के लिए एप्लीकेबल है। और January 2024 Cycle में जब फ्रेश एडमिशन लेंगे तो उसमें आप इसे अवेल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम फ्रेश एडमिशन के ही बारे में बात कर लेते हैं। जब आप एडमिशन लेंगे तो क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होने वाली है। तो पहला पॉइंट हो चुका है किस किस प्रोग्राम में मिलने वाला है ये, ठीक है। दूसरा पॉइंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिसे ध्यान रखना रहेगा आपको। अगर आप S C S C category के स्टूडेंट हैं और इस स्कीम का लाभ उठाना चाहते हैं तो आपके पेरेंट की इनकम, गार्जियन की इनकम 2.5 लाख से कम होनी चाहिए। लास्ट फाइनेंशियल ईयर में आपको इनकम सर्टिफिकेट देना रहेगा, आपको स्कैन करके अपलोड करना रहेगा, ठीक है। और साथ ही साथ आपका आधार कार्ड अपलोड, अपलोड किया जाएगा जब आप फ्रेश एडमिशन लेंगे, वहां पे अपलोड करना रहेगा। तो इनकम सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना रहेगा 2.5 लाख से कम, तभी ये आप स्कीम अवेल कर सकते हैं। सभी एस सी एस टी के स्टूडेंट अवेल नहीं कर पाएंगे जिनकी फैमिली की इनकम 2.5 लाख से ज्यादा होगी। तीसरा पॉइंट लिखा गया है जो एस सी एस टी के स्टूडेंट ये जो है फीस अवेल कर रहे हैं, मतलब फी वेवर, तो उनके लिए एक नॉन रिफंडेबल अमाउंट होता है 300 का रजिस्ट्रेशन फीस, वो आपको देना रहेगा। साथ ही साथ इसमें डेवलपमेंट फीस रहती है वो भी ऐड होके आएगी। तो यानी कि फी वेवर तो रहेगा आपका, लेकिन 500 आपको पेमेंट करना रहेगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो हेडिंग है री रजिस्ट्रेशन के लिए, जो S C S C student already, क्योंकि ये एक्सटेंड हुआ है नोटिफिकेशन, इसके पहले भी फी वेवर दिया गया है, तो जो ऑलरेडी अवेल कर रहे हैं उनके लिए भी ये एग्जेम्पशन ऑलरेडी एलिजिबल रहेंगे। उनको एग्जेम्पशन नेक्स्ट ईयर जब आप री रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उसमें ये अप्लीकेबल रहेगा, उसमें फीस आपका नहीं लगेगा। लेकिन साथ ही साथ इसमें एक चीज और लिखी गई है यहाँ पे कि जो स्टूडेंट ये फीस एग्जेम्पशन ऑप्ट नहीं किए हैं, ये अगर बेनिफिट चाहते हैं, अवेल करना चाहते हैं, तो जो सोशल वेलफेयर स्कीम्स हैं और आपके रिस्पेक्टिव जो स्टेट गवर्नमेंट की हो या सेंट्रल गवर्नमेंट की, जैसे कि एनएसपी पे या फिर ई डिस्ट्रिक्ट हो, आपके आपके डिस्ट्रिक्ट का पोर्टल हो, उस पे जो भी वेलफेयर स्कीम्स चल रही हैं स्कॉलरशिप के माध्यम से, वहां पे जाके अवेल कर सकते हैं जो ये वाली स्कीम अवेल नहीं कर रहे हैं। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और हर एक स्कॉलरशिप में यही एक जो है पॉइंट होता है कि अगर आप कहीं से कोई एक बेनिफिट अवेल कर रहे हैं तो कोई दूसरा बेनिफिट अवेल नहीं कर पाएंगे। ठीक है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। जो स्टूडेंट एग्जेम्पशन फी वेवर का ऑप्ट किए हुए हैं वो किसी भी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो इसमें कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। और चैनल पे पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि किसी भी तरीके का नोटिफिकेशन IGNOU से रिलेटेड जारी हो, आपके प्रोग्राम से रिलेटेड या कोई और नोटिफिकेशन, तो Instantly उसका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और टाइमली आप अपने प्रोग्राम को स्मूथली कंप्लीट करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।